वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ मैं।
Hello everyone, welcome to success ek JID। और आज हम discuss करेंगे Mdu distance BA 2nd year history के पेपर के बारे में, ईयर 2019। तो जो पहला question है हमारे पास वो है कि मनसबदारी प्रथा का विवरण दीजिए। तो देखिए हमारे पास है मनसबदारी प्रथा। तो देखिए जो मनसबदारी प्रथा है वो अकबर ने 1571 ईस्वी में अपने मीर बख्शी शाहबाज खां इनकी सहायता से मनसबदारी प्रथा को लागू किया था। जो मनसबदारी शब्द है ये लिया गया है अरबी भाषा के मनसब शब्द से, मनसब शब्द से, जिसका अर्थ होता है कि कोई पदवी, कोई उपाधि या कोई स्थान निश्चित करना। मुगल प्रशासन में जितने भी सरकारी कर्मचारी और अधिकारियों के पद, उनके वेतन या फिर दरबार में उनकी स्थिति या फिर उनके सम्मान का निश्चय सब कुछ मनसब के द्वारा किया जाता था। मनसबदारी प्रथा का उद्देश्य क्या था? तो मनसबदारी प्रथा का उद्देश्य यह था कि जितने भी सैनिक और असैनिक अधिकारी थे उन सभी को मनसब प्रदान करके दरबार में उनकी स्थिति या फिर वेतन निश्चित करना। अब हम पढ़ेंगे मुगल काल में जो मनसबदारी प्रथा थी उसकी प्रमुख विशेषताएं। तो नंबर एक पे है हमारे पास है मनसबदारों की भर्ती। मनसबदारों की भर्ती, जो मनसबदारों की नियुक्ति है वो सम्राट के द्वारा की जाती थी। जो व्यक्ति मनसबदार बनने का इच्छुक होता था वो मीर बख्शी के पास जाता था और मीर बख्शी उसे सम्राट के पास ले जाता था और सम्राट उस व्यक्ति की योग्यता के आधार पर उसे मनसब प्रदान कर देता था। इसके पश्चात जो उक्त व्यक्ति होता था उसके सैनिकों का हुलिया, सैनिकों का हुलिया लिखा जाता था और घोड़ों को दागा जाता था। ठीक है, ये थी मनसबदारों की भर्ती की प्रोसेस। नंबर दो हमारे पास है मनसबदारों की पदोन्नति यानी कि प्रमोशन। मनसबदारों की पदोन्नति, देखिए जो मनसबदार हैं उनकी पदोन्नति भी किसके द्वारा की जाती थी? सम्राट के द्वारा ही की जाती थी। सम्राट के जन्मदिन के ऊपर या फिर सेना के द्वारा युद्ध जीतने पर, सेना द्वारा युद्ध जीतने पर या फिर सम्राट की ताजपोशी के दिन या राजकुमार या फिर राजकुमारियों के विवाह के अवसर पर, इन सभी अवसरों पर मनसबदारों की पदोन्नति कर दी जाती थी। इसके अलावा मनसबदारों को सम्राट जब चाहे पद से हटा सकता था या फिर उनका मनसब वापस ले सकता था। नंबर तीन हम डिस्कस करेंगे असैनिक अधिकारियों को मनसब। असैनिक अधिकारियों को मनसब। जो असैनिक अधिकारी थे उनको वेतन के अनुसार मनसब प्रदान किया जाता था। सरकारी खजाने से सौ रुपये मासिक वेतन पाने वाले अधिकारी को दस का मनसब इसलिए माना जाता था क्योंकि मनसबदार जो होते थे उनको वेतन निश्चित मिलता था और उनके वेतन क्रम में जो सौ रुपये पाने वाला था वो दस का मनसबदार कहलाता था। उसके बाद नंबर चार है हमारे पास मनसबदारों की श्रेणियां।
मनसबदारों की श्रेणियां। देखिए जो अबुल फजल है उनके अनुसार मनसबदारों की कितनी श्रेणियां थी? छियासठ, सिक्सटी सिक्स। लेकिन वास्तव में जो मनसबदार थे उनके तैंतीस या चौंतीस से अधिक श्रेणियां नहीं थी। आरंभ में जो सबसे छोटा मनसब होता था वो दस का और सबसे बड़ा जो होता था वो दस हजार का होता था। लेकिन पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी में जो सबसे छोटा मनसब था वो दस की बजाय कितने का कर दिया गया था? बीस का निश्चित कर दिया गया था। इसके अलावा जो अजीत कोका और टोडरमल था उनको सात हजार जात और छः हजार सवार के मनसब प्राप्त थे। सोलह सौ पाँच ईस्वी में जो सलीम थे उनको बारह हजार जात और बारह हजार सवार के मनसब प्राप्त थे। एक बात और, जो सर्वोच्च मनसब प्राप्त करता था उस मनसबदार को हम कहते थे अमीरुल उमरा। क्या कहते थे? अमीरुल उमरा। उसके बाद नंबर पाँच है हमारे पास जात तथा सवार पद। तो देखिए जो जात और सवार पद का जो विषय है उस पर जितने भी इतिहासकार हैं सब में मतभेद है। जैसे कि ब्लॉक मैन के अनुसार जो जात पद हैं, जात पद मनसबदारों के सैनिकों और घुड़सवारों को इंगित करता है। ठीक है। इरविन के अनुसार, इरविन के अनुसार जात और सवार ये दो अलग-अलग पद थे और दोनों घुड़सवारों की संख्या के सूचक थे। ठीक है। उसके अलावा एक इतिहासकार थे डॉक्टर एम आथर अली, इनके अनुसार जो जात पद थे, जात पद से मनसबदार का वेतन और दरबार में उनकी स्थिति निश्चित की जाती थी और सवार पद से घोड़ों तथा घुड़सवारों की संख्या दर्शा दी जाती थी। लेकिन हमें यह नहीं बोलना चाहिए कि आवश्यक नहीं था कि मनसब के आधार पर दरबार में मनसबदारों को उच्च पर, उच्च पद प्रदान किया जाए। जैसे कि अबुल फजल थे। अबुल फजल को छोटा सा मनसब प्राप्त था, लेकिन दरबार में उनकी स्थिति बहुत ऊंची थी। इसके अलावा जो राजा मानसिंह थे उनको सात हजार का मनसब प्राप्त था, लेकिन कभी भी उन्हें उच्च पद प्रदान नहीं किया गया। ठीक है, जात और सवार पद के आधार पर मनसब जो थे वो तीन प्रकार के थे। इसमें पहला प्रकार देखिए, सबसे पहले आप ये देखिए, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ पाँच हजार जात तथा पाँच हजार सवार। ठीक है, नंबर दो और नंबर तीन, यहाँ पर जात जो है वो सेम रहेगी। यहाँ पर भी पाँच हजार जात हैं और यहाँ पर भी पाँच हजार जात, लेकिन जो सवार हैं वो उनकी संख्या घट जाएगी। जैसे कि नंबर एक है पाँच हजार जात और पाँच हजार सवार के जो मनसबदार थे वो थे प्रथम दर्जे के मनसबदार। नंबर दो पाँच हजार जात और फिर सवार की संख्या हो जाएगी तीन हजार, ये थे दूसरे दर्जे के मनसबदार। और पाँच हजार जात तथा दो हजार सवार, ये जो मनसबदार थे ये थे तीसरे दर्जे के मनसबदार। ठीक है, उसके बाद है नंबर छः हमारे पास मनसबदारों का वेतन। तो देखिए, जो अकबर के शासनकाल में मनसबदारों को वेतन दिया जाता था वो उनके श्रेणी के अनुसार केंद्रीय खजाने से नकद वेतन दिया जाता था। डॉक्टर वी ए स्मिथ है और जो इरविन जैसे इतिहासकार हैं वो ये मानते हैं कि मनसबदारों को जो वेतन दिया जाता था वो सात से नौ महीने का वेतन दिया जाता था। लेकिन डॉक्टर ए एल श्रीवास्तव के अनुसार जो मनसबदार थे उनको पूरे बारह महीनों का वेतन दिया जाता था। उसके बाद नंबर सात आता है मनसबदारों पर मनसबदारों पर प्रतिबंध। मुगल काल में जो प्रत्येक मनसबदार था उसको एक मोटी धनराशि वेतन के रूप में दी जाती थी। इसके अलावा वह अपने पास एक सेना की भर्ती भी करता था। अतः मनसबदार शक्तिशाली न बन जाए इसलिए उनके ऊपर अनेक प्रतिबंध लगाए हुए थे। ठीक है, क्योंकि मनसबदार को एक तो जो वेतन है वो ज़्यादा दिया जाता था और उसके अलावा उसके पास एक सेना की भर्ती भी होती थी, इसलिए शक्तिशाली न बन पाए उनके ऊपर अनेक प्रतिबंध लगाए हुए थे, जिनमें से पहला है कि प्रत्येक चार या पाँच वर्ष के पश्चात मनसबदारों का जो तबादला है वो दूर दराज के प्रदेशों में कर दिया जाता था। नंबर दो देखिए, किसी भी प्रकार की धोखाधड़ी से बचने के लिए मनसबदारों तथा उनके सैनिकों का जो है वो हुलिया लिखा जाता था और उनके घोड़ों को दागा जाता था। नंबर तीन, जो मनसबदार थे उनको सैनिक और असैनिक दोनों प्रकार के कार्य करने पड़ते थे। नंबर चार, मनसबदार जो हैं उनकी मृत्यु के पश्चात उनकी संपत्ति किसके द्वारा जब्त कर ली जाती थी? सरकार के द्वारा जब्त कर ली जाती थी। यानी कि उनकी संपत्ति को उनके जो पुत्र हैं या फिर इनको जो आने वाली पीढ़ी है वो यूज नहीं कर सकती थी। नंबर पाँच, मनसबदारों की मृत्यु के पश्चात उनके पुत्रों को उत्तराधिकार में मनसब प्रदान नहीं की जाती थी, यानी कि उनके पुत्र को कोई अधिकार नहीं था उनके मनसब के पद पर। नंबर छः, अपने कर्तव्य को न निभाने पर सम्राट जो मनसबदारों को जो है वो कठोर दंड भी देता था और यहाँ तक कि उनके मनसब भी छीन लिए जाते थे। ठीक है, उसके बाद नंबर सात तक हो गया। नंबर आठ, नंबर आठ है हमारे पास है अकबर के पश्चात मनसबदारी प्रथा।
अकबर के पश्चात मनसबदारी प्रथा। देखिए, जहांगीर ने जात तथा सवार पद के साथ अस्पा तथा सह अस्पा ये शब्द जोड़ दिए थे। किसके साथ है? जात और सवार पद के साथ। यह सवार पद का ही एक भाग था। अस्पा को, जो अस्पा होता था उसको अपने पास दो घुड़सवार तथा सह अस्पा को अपने पास तीन घुड़सवार भर्ती करने पड़ते थे। इसके लिए उन्हें अतिरिक्त वेतन दिया जाता था। अकबर के समय मनसबदारों की जो संख्या थी वो थी एक हजार छः सौ अट्ठावन। जहांगीर के समय ये संख्या बढ़ गई और वो हो गई दो हजार उनहत्तर। शाहजहां के समय ये संख्या फिर बढ़ी और ये हो गई आठ हजार। और औरंगजेब के समय ये संख्या बढ़कर कितने तक पहुंच गई? ग्यारह हजार चार सौ छप्पन तक पहुंच गई थी। अब हम अभी तक हमने पढ़ा था मनसबदारी प्रथा की विशेषताओं के बारे में, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे कि मनसबदारी प्रथा के गुण क्या थे, ठीक है। तो देखिए मनसबदारी प्रथा के गुण क्या क्या थे। मनसबदारी प्रथा के अनेक गुण थे जिसका वर्णन इस प्रकार है। नंबर एक, जो मनसबदारी प्रथा थी उसके परिणाम स्वरूप प्रशासनिक कार्यों में कुशलता आई, क्योंकि मनसबदारों की नियुक्ति योग्यता के आधार पर की जाती थी और इसका प्रयोग प्रशासनिक कार्यों के संचालन में किया जाता था। नंबर दो, जो सभी मनसबदार थे वो सम्राट के प्रति उत्तरदायी रहते थे, क्योंकि उनकी जो भर्ती थी, उनकी जो पदोन्नति थी, वो सभी सम्राट के द्वारा ही, तो सब कुछ उनका जो लेखा देखा था मनसबदारों का वो किसके द्वारा किया जाता था? सम्राट के द्वारा, इसीलिए वो सम्राट के प्रति उत्तरदायी रहते थे। नंबर तीन, मनसबदारी प्रथा के परिणाम स्वरूप आपातकालीन स्थिति में सम्राट को सैनिक आसानी से उपलब्ध हो जाते थे, ठीक है। आपातकालीन स्थिति में जो सम्राट था उसको सैनिक आसानी से मिल जाते थे। प्रत्येक मनसबदार अपने पास निश्चित संख्या में घुड़सवारों की भर्ती करता था। नंबर चार देखिए, मनसबदारी प्रथा में जो है सैनिकों का हुलिया लिखा जाता था और उनके घोड़ों को दागा जाता था। तो इससे क्या है कि जो सेना में होने वाली गड़बड़ियाँ थी वो समाप्त हो गई थी। नंबर पाँच देखिए, मनसबदारों की सहायता से जो मुगल साम्राज्य का विस्तार है वो दूर दराज के प्रदेशों तक हुआ। नंबर छः, मनसबदार थे वो सैनिक और असैनिक दोनों प्रकार के कार्य करते थे। इससे क्या हुआ कि जो प्रशासनिक खर्चे थे उनमें भी कटौती हो गई। ठीक है, ये थे हमारे पास है मनसबदारी प्रथा के गुण। अब हम पढ़ेंगे मनसबदारी प्रथा के अवगुण, यानी कि उसमें कमियां क्या क्या थी। देखो, जहाँ पर इस प्रथा में कुछ गुण थे वहीं कुछ अवगुण भी थे, जो इस प्रकार है। नंबर एक, पहली कमी जो थी वो थी, देखो दाग और चेहरा प्रथा जो थी वो निश्चित निर्धारित संख्या के बावजूद मनसबदार जो है अपनी निश्चित संख्या में सैनिक और घोड़े भर्ती नहीं करते थे, जबकि उनकी संख्या निश्चित होती थी। वे अक्सर सम्राट को धोखा देते रहते थे। नंबर दो, मनसबदारों की मृत्यु के पश्चात उनकी जो संपत्ति थी वो किसके द्वारा जब्त कर ली जाती थी? केंद्र के द्वारा जब्त कर ली जाती थी, जिससे जो मनसबदार है वो विलासिता का जीवन व्यतीत करते थे। नंबर तीन, मनसबदारों की जो आपसी ईर्ष्या थी उसके कारण जो युद्ध का मैदान था, युद्ध के मैदान में उनके बीच तालमेल नहीं बैठ पाता था, जिससे उनकी सेनाएं जो है वो हार जाती थी। उसके बाद नंबर चार है कि ये जो प्रथा थी वो खर्चीली बहुत सिद्ध हुई। जो औरंगजेब थे उनके समय तो खजाना भी खाली हो गया था। अब उनके वेतन के बदले मनसबदारों को क्या दी जाती थी? जागीरें। और एक समय ऐसा आया जब जागीरी भी कम पड़ गई, फिर भी मनसबदारों के वेतन नहीं दिया जा सका। परिणाम स्वरूप मनसबदारों ने क्या किया? विद्रोह करना शुरू कर दिया। नंबर पाँच, जो मनसबदारी प्रथा थी वो ही मुगल साम्राज्य के पतन का मुख्य कारण बनी थी। ठीक है, तो मनसबदारी प्रथा के सबसे पहले हमने विशेषताएं पढ़ी, उसके बाद हमने इसके गुण पढ़े, फिर हमने इसके अवगुण पढ़े। तो इससे निष्कर्ष क्या निकलता है? तो इससे निष्कर्ष हम यही निकाल सकते हैं कि अकबर नंबर एक देखो, अकबर, जहांगीर और शाहजहां, इनके शासनकाल में मनसबदारी प्रथा अपने उद्देश्यों को पूरा करने में सफल रही थी। लेकिन जब शासनकाल आया था औरंगजेब का, औरंगजेब के शासनकाल में मनसबदारी प्रथा एक अभिशाप बन गई। मनसबदारों की विलासिता, उनके बीच जो आपसी ईर्ष्या थी, वो उनके विद्रोह की भावना, इन सभी के परिणाम स्वरूप मनसबदारी प्रथा ने मुगल साम्राज्य को पतन के द्वार तक पहुंचा दिया। तो बाकी जो क्वेश्चन है वो हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।
वतन वतन मेरे आबाद रहे तू, मैं जहाँ रहूँ जहाँ।